नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। अरे जदयू को जिसकी जिन्हें चिंता है, जदयू को जो आगे बढ़ाना चाहते हैं वो तो इस रैली में जाएंगे ही, हम जाएं या ना जाएं इससे कोई खासा फर्क नहीं पड़ता है। ये बोल जदयू के पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र Kushwaha की है। दरअसल आपको बताएं, इस वक्त bihar की राजनीतिक गलियारों में उथल-पुथल मचा हुआ है, लगातार बयानबाजियों का दौर है वो जारी है। अब ऐसे में एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र Kushwaha के बीच बयानबाजी जो है वो चालू हो गई है। बीते दिनों जब मीडिया कर्मियों ने उपेंद्र Kushwaha से पूछा कि पूर्णिया में महागठबंधन की एक बड़ी रैली होने वाली है जिसमें CM Nitish कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव जाने वाले हैं, उसमें क्या आप जाइएगा? इस पर उपेंद्र Kushwaha टपाक से जवाब देते हैं और कहते हैं कि जिन्हें जदयू की चिंता है, जो जदयू को और महागठबंधन को आगे बढ़ाना चाहते हैं, मजबूत करना चाहते हैं, वो तो इस रैली में जाएंगे ही, बड़े-बड़े नेता तो शिरकत करेंगे ही, हम जाए या ना जाए इससे कोई बड़ा और कोई खासा फर्क नहीं पड़ता है। इन सारी बातों पर जब CM Nitish कुमार से सवाल पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि उपेंद्र Kushwaha का कहीं और सेटिंग है, कहीं और उन्होंने अलाइनमेंट बैठा रखा है। तो देखिए, एक बार फिर से bihar में, अ, बयानबाजी का दौर चालू हो गया है। एक बार फिर से CM Nitish कुमार और उपेंद्र Kushwaha आमने सामने आ गए हैं। जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र Kushwaha ने अपनी 19-20 फरवरी को होने वाली बैठक में समता पार्टी के पुराने सदस्य और जदयू बचाने की इच्छा रखने वाले नेताओं को बुलाया है। वहीं पूर्णिया में होने वाली रैली को लेकर कहा कि मेरे शामिल होने या न होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो इस रैली में नहीं जा रहे हैं। Kushwaha ने अधिकारियों के बीच गाली गलौज मामले पर भी मुख्यमंत्री के हस्तक्षेप करने की मांग की है। कहा है कि ये सही नहीं है, गाली देने की छूट किसी को नहीं मिल सकती है। इधर Kushwaha के बयान पर CM Nitish कुमार ने भी जवाब दिया है। पूर्णिया में आज उनसे Kushwaha को लेकर सवाल किया गया तो कहा कि ये सब कर रहे हैं, शायद उनका अलाइनमेंट कहीं और हुआ है। जदयू से बागी नेता उपेंद्र Kushwaha ने, अ, मीडिया कर्मियों से कहा कि पूर्णिया में रैली हो रही है तो होने दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। वैसे भी जदयू की रैली नहीं हो रही है, महागठबंधन की रैली हो रही है। ये कार्यक्रम अलग है और हमारा जो अभियान है वो अलग है। पार्टी की मजबूती के लिए पूर्णिया रैली में पार्टी शामिल हो रही है। मेरे शामिल होने और न होने से कोई खासा फर्क नहीं पड़ता। Kushwaha ने कहा कि सभी पार्टियां अपनी तैयारी में लग चुकी है। लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहा है तो सभी लोग रैली और सभाएं कर रहे हैं, सभी पार्टी लगी है। उसी क्रम में अमित शाह का भी कार्यक्रम है। चुनाव का समय है और चुनाव का समय ना भी हो तो पार्टियां, पार्टियों को अपना अपना कार्यक्रम तो करना ही चाहिए। बीजेपी का भी कार्यक्रम है, उसमें अमित शाह जी आने वाले हैं। महागठबंधन की रैली में महागठबंधन के नेता शामिल होंगे।
अपनी बैठक के कार्यक्रम पर Kushwaha ने कहा कि हमने 19 और 20 फरवरी के लिए सभी को न्योता भेजा है। जो पार्टी की स्थिति है उसको लेकर जिसके मन में चिंता है उनको और पुराने समता पार्टी के समय से जुड़े रहे हैं, वैसे तमाम लोगों को हमने बुलाया है, सभी बैठकर चिंतन करेंगे। इतना ही नहीं, bihar में हाल में ही सामने आए बड़े पुलिस अधिकारियों के बीच गाली गलौज के मामले पर भी उन्होंने कहा कि यह किसी भी हालत में ठीक नहीं है, कोई भी बड़े पद पर हो और अपने छोटे पद के अधिकारियों को गाली दे, ये बर्दाश्त नहीं हो सकता। समाधान यात्रा के क्रम में जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पूर्णिया पहुंचे और उनसे Kushwaha को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने पहले तो कहा कि हम जो काम करते हैं उस पर कोई चर्चा नहीं होती, खिलाफ बोलने वालों को अखबारों की सुर्खियों में जगह मिल जाती है, वैसे इसे लेकर हमारी पार्टी में कोई दिक्कत नहीं है। बाद में उन्होंने कहा ये सब कह रहे हैं, शायद उनका अलाइनमेंट कहीं और हुआ है। उपेंद्र Kushwaha को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जवाब आता है और वो कहते हैं कि ये वो सब कह रहे हैं, इसका मतलब उनका अलाइनमेंट कहीं और हुआ है, उनका सेटिंग कहीं और हुआ है। और जब इन सब बारों इन सब बातों पर उपेंद्र Kushwaha से सवाल किया जाता है, महागठबंधन की रैली जो पूर्णिया में होने वाली है इसे लेकर जब उनसे सवाल पूछा जाता है और उपेंद्र Kushwaha जो जदयू की मीटिंग बुलाए हैं, यानी 19 और 20 फरवरी को उन्होंने जो मीटिंग बुलाया है, इसे लेकर जब उनसे सवाल पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि महागठबंधन की रैली जो पूर्णिया में होने वाली है वो अलग रैली है और जो मीटिंग मैंने बुलाया है 19 और 20 फरवरी को वो अलग मीटिंग है। मैं जदयू को मजबूत करने के लिए, चिंतन करने के लिए समता पार्टी और जदयू को स्ट्रांग करने वाले नेताओं को मैंने बुलाया इस मीटिंग में और महागठबंधन की रैली में 2024 और 2025 के चुनाव को लेकर जो चिंता करेंगे वो रैली कर रहे हैं। तो देखिए, bihar की इस राजनीति को लेकर, bihar में ये जो चल रही है नीतीश कुमार और उपेंद्र Kushwaha के बीच जो घमासान छिड़ा हुआ है, इसे लेकर आप क्या सोचते हैं, जरूर अपनी राय रखिएगा। तब तक फिलहाल इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस और Updates के लिए आप देखते रहिए News4Nation.